आप लोगों को बहुत ज्यादा भर भर के कमेंट आ रहे हैं और इस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा हाईली ट्रेंड भी टॉपिक है मेरे चैनल के ऊपर कि आप अपना प्रोडक्ट को ऑनलाइन अपना खुद का वेबसाइट में बेचे, मतलब बेचे कैसे बेसिकली। चाहे आप एक होलसेलर है, आप एक रीसेलर है, आप कुछ भी मैन्युफैक्चर करते हैं, आप अपना प्रोडक्ट को अपना ही वेबसाइट में बेच के उसमें कैसे मुनाफा जनरेट करें, उसमें कैसे पैसा कमाइए, इस चीज के ऊपर ये वीडियो बनने वाला है। देखो, अपना प्रोडक्ट अपना वेबसाइट में बेचने के लिए एक चीज आप लोग ध्यान से सोच लो कि आप जब नया फोन खरीदते हो उस फोन का क्या देखते हो, रैम देखते हो, रोम देखते हो, कौन सी ब्रांड की मोबाइल है वो चीज आप देखते हो। तो वैसे भी वेबसाइट का फंडा भी ये है कि अपना प्रोडक्ट को अगर वेबसाइट में अपलोड करेंगे तो प्रोडक्ट तो बेसिकली मैनुअली आपका जो प्रोडक्ट है वो तो अपलोड नहीं कर पाएंगे, प्रोडक्ट का फोटोज अपलोड करेंगे, उसका प्राइस अपलोड करेंगे और उसका रिव्यूज वगैरह कुछ वीडियोस है तो उसको वेबसाइट में अपलोड करेंगे। अब उस चीज को वेबसाइट में अपलोड करने के लिए तो जगह चाहिए आपको, तो फ्री में ऑनलाइन इंडस्ट्री में कोई भी जगह नहीं दे सकता है। मतलब आप अपना कुछ भी सामान को ऑनलाइन इंडस्ट्री में लगाएंगे तो उसको भाई प्रैक्टिकल आपको फीस भरना पड़ेगा। जैसे कि अभी गूगल ड्राइव फ्री है तो ये चीज तो आपको पर्सनल चीज के लिए है, लेकिन अगर उसको publicly socially all over world की लोगों को दिखाना चाहते हैं आपका प्रोडक्ट को, तो उसके लिए महीने के हिसाब से बहुत ही एक चीपेस्ट अमाउंट में आपको बताऊंगा कि आप अपना वेबसाइट को क्रिएट करके कैसे उसको सेल कर सकते हैं। इसके लिए दो चीज बहुत ज्यादा मैंडेटरी होते हैं। एक होता है कि डोमेन, डोमेन मतलब मान लो कि अपना मोबाइल का जो नेम है, जो ब्रांड है वो वाला चीज, और होस्टिंग। होस्टिंग मतलब मान लो आपके मोबाइल पे कितना जी बी रैम है या रोम है उस चीज को। मैंने इसको एग्जांपल के दौरान आपको बता रहा हूं, लेकिन डोमेन होता है जो W W W dot Amazon dot in या फ्लिपकार्ट डॉट कॉम ऐसा तरह जो होता है वो डोमेन है। और होस्टिंग बोलते हैं कि वेबसाइट के अंदर जो प्रोडक्ट आपको या जो फोटोज आपको स्टोर होकर रहता है उसी चीज को बेसिकली होस्टिंग बोलता है। जो रेंट, वो होस्टिंग जीबीज के अंदर होता है, एमबीज के अंदर होता है, उसी होस्टिंग को एक बार रेंट में लेना पड़ता है महीने के हिसाब से। और जो डोमेन होता है वो आपको एक साल के लिए पूरा रेंट पर मिल जाएगा। तो सारा कुछ चीज, सारा प्रोसेस ब्रेकआउट प्रैक्टिकल एक ठो डेमो वेबसाइट बनाकर मैं आप लोगों को मेरा कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग बनने वाला है, एंड तक जरूर देखते रहिए। अगर एंड तक देखेंगे तो अभी आपको पूरा चीज, पूरा प्रोसेस डिटेल में पता चलेगा। और आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नया है तो एक सब्सक्राइब करते जाना, रोजाना लेटेस्ट बड़ी बड़ी घर बैठे कमाने का तरीका देखने के लिए।
तो गाइस आप लोग देख रहे हैं मेरा कंप्यूटर की स्क्रीन। सबसे पहले आपको गूगल पर आने के बाद सिंपल सा सर्च कर लेना है कि Bluehost dot in, B L U E H O S T dot in. ये ब्लू होस्ट एक ऐसी तरह कंपनी है कि एक छत के नीचे आपको सारा कुछ चीज मिल जाएगा। मतलब मैंने वीडियोस पे आपको बताया ना पहले, आपको चाहिए उसमें डोमेन, होस्टिंग, उसके बाद वर्डप्रेस को इंस्टॉल करके अपना अच्छा सा वेबसाइट बनाना, तो सारा कुछ चीज ये कंपनी आपको प्रोवाइड करेगा। ना ही आपको कोडिंग की जरूरी है, ना ही आपको ज्यादा मतलब ज्यादा भारी चीज जानने का जरूरी है। सिंपल वे में आप यहाँ पर अपना एक बड़ी से अकाउंट बनाकर अपना वेबसाइट को रन करवा सकते हैं। सबसे पहले आपको आने के बाद यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। उसके बाद देखो बता रहे हैं कि get WordPress hosting that fits your ambition. बोल रहे कि आप अपना वर्डप्रेस वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो सारा कुछ चीज हम कॉम्बिनेशन कॉम्बो पैक दे रहे हैं आपको। अब आप लोगों के दिमाग में आएगा कि भाई साहब वर्डप्रेस होते क्या है, तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि वर्डप्रेस एक ऐसा माध्यम है जिस माध्यम से अपना वेबसाइट को कंट्रोल किया जाता है डोमेन और होस्टिंग के साथ जुड़ के। वो सब चीज ये कंपनी आपको प्रोवाइड करेगा। देखो उसके लिए कुछ प्लान यहां पर मुताबिक दिया हुआ है कि पर मंथ बोल रहे वन नाइनटी नाइन जगह पे करेंगे तो एक वेबसाइट फिफ्टी जी बी आपको S S D total storage दिया जा रहा है, मतलब पचास जी बी का आप इमेज वगैरह सारा कुछ उसके अंदर रख सकते हैं। हंड्रेड प्लस वर्डप्रेस थीम दे रहे हैं कंपनी, आपको फ्री वन ईयर डोमेन दे रहे हैं, जो ही डोमेन आप खरीदेंगे। बेसिकली आपको क्या करना है, देखो कोई भी एक प्लान चूज करके यहाँ पर जिस प्लान पे आप अपना वेबसाइट बनाना चाहते हो, मैं आप लोगों को रिकमेंडेशन यही करूंगा कि सबसे पहले आप बेसिक में जाइए। जब भी पहले आप बिगिनर बन जाएंगे, सीख जाएंगे उसमें, तब आप आगे में प्लस और चॉइस प्लस में भी कर सकते हैं। अब देखो आपको पूछ रहे हैं कि next we will set up your domain, आपके पास खुद का डोमेन है या आप नया डोमेन हम लोगों के साथ जुड़ के बनाना चाहते हैं। आप यहाँ पर I will create my domain later भी कर सकते हैं, लेकिन आपको मैं वेबसाइट सिखाना सिखा रहा हूं कि कैसे आपको बनाता है ब्लू होस्ट के साथ जुड़ के। तो वही चीज देखो, सबसे पहले मैंने सर्च कर लिया जगह माई क्लॉथ हट, मैं इसको नेक्स्ट कर रहा हूं। अब देख रहा हूं कि इस नाम के ऊपर डोमेन अवेलेबल है क्या नहीं। देख सकते हैं कुछ डोमेन दिया जा रहा है, cloth hut dot O R G, cloth hut dot store, cloth hut mall dot com. अब उसके बाद आपको यहाँ पर आपका डिटेल्स फॉर्म को फिलअप करना होगा, कंट्री वगैरह सारा कुछ चीज दिया हुआ है। टोटल यहाँ पर देखिए थर्टी सिक्स मंथ के लिए ज्यादा प्राइस दिखा रहा है, यहाँ पर ट्वेल्व मंथ कर दिए। तो ये जो प्राइस ले रहा है ये सिर्फ होस्टिंग प्राइस ले रहे हैं, ना ही कुछ डोमेन का। दूसरे कंपनी क्या करते हैं कि आपका डोमेन का प्राइस भी लेते हैं, होस्टिंग का प्राइस भी लेते हैं, लेकिन ये कंपनी टोटली फ्री में आपको डोमेन दे रहे हैं, सिर्फ प्राइस ले रहे हैं होस्टिंग का। उसके साथ एस एस एल सर्टिफिकेशन भी दे रहे हैं। अब एस एस एल सर्टिफिकेट क्या होता है वो भी शॉर्ट वे पे बता देता हूं। कोई भी वेबसाइट में जब आते हैं यहाँ पर लॉक दिया हुआ रहता है, ये मान लीजिए कि वेबसाइट सिक्योर है, अगर वो अगर नहीं रहता तो उस वेबसाइट स्पैम होता है बेसिकली, तो वो एस एस एल सर्टिफिकेट भी दिया जा रहा है। यहाँ पर सारा कुछ चीज नीचे देखकर अपना पेमेंट मेथड डाल के जब भी कंपनी को आप पे करेंगे आपका यहाँ पर अकाउंट क्रिएशन बन जाएगा। और आप अगर चाहते हैं कि गूगल से साइन अप करना, तब भी आप यहाँ पर गूगल से साइन अप कर सकते हैं। अब देखो भाई साहब, मेरा तो ऑलरेडी यहाँ पर अकाउंट बना हुआ है, मैं ऑलरेडी एक डेमो अकाउंट बनाकर रखा हूं। मैं आपको दिखा रहा हूं कि इसमें कैसे आपको वेबसाइट बनाना है ब्लू होस्ट के साथ जुड़ के। अब देखो सिंपल मैं लॉगिन पे क्लिक कर रहा हूं। जब भी आप सारा का काम कंप्लीट करेंगे तो आपका मेल आईडी पे कंपनी के दौरान आपका डोमेन नेम और ईमेल आईडी और आपका पासवर्ड वहां पर बनाने बोलेगा। जब भी वो सारा कुछ चीज कंप्लीट कर देंगे तो वही डोमेन नेम और आपको पासवर्ड देने के बाद आपको सिंपल करना है ब्लू होस्ट का अकाउंट के अंदर लॉगिन। अब देखो कंपनी बोल रहे हैं आपको कि भाई साहब अभी कुछ आपको हेल्प चाहिए वेबसाइट बनाने के लिए या आपको कुछ भी हेल्प नहीं चाहिए। हेल्प चाहिए तो इसमें क्लिक कीजिए, अगर नहीं चाहिए तो देखिए जब भी ये लिटिल हेल्प करेंगे तो आपको बोलेगा कि what kind of site are you creating, आप किस चीज के लिए वेबसाइट बनाना चाहते हैं। तो मैं बेसिकली ऑनलाइन स्टोर रिलेटेड आपको बता रहा हूं कि अपना वेबसाइट बनाकर कैसे पैसा कमाना है प्रोडक्ट बेच के।
तो सिंपल ऑनलाइन स्टोर पे आपको क्लिक करना है। बोल रहे are you compatible to create a website, आप कंफर्टेबल है? हाँ कंफर्टेबल है भाई साहब। चलिए वेरी मैंने कर दे रहा हूँ। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर रहा हूँ। अब ये जो साइट आप बना रहे हो वेबसाइट, इसको किस टाइप का है, यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे कैटेगरीज दिया हुआ है। आपको सिलेक्ट करना होगा ई कॉमर्स। अगर ई कॉमर्स सिलेक्ट करेंगे तो मान लीजिए कि उसी साइट में आप प्रोडक्ट बेचेंगे तो वही होगा। आप किस चीज़ के लिए बना रहे हैं, आप खुद के लिए या क्लाइंट के लिए? अगर लोगों को लेकर काम करना चाहेंगे तो क्लाइंट दे दीजिए, अगर खुद बना रहे हैं खुद के बिजनेस के लिए तो my self करके कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। जब भी आप कंटिन्यू क्लिक करेंगे बोल रहे कि देखो what do you want to name your site, आपका साइट का नाम बेसिकली क्या रखना चाहते हैं। जो बेसिकली आप डोमेन सर्च करने के टाइम रखे थे वही साइट डोमेन का नाम ही आपका साइट का नाम होगा। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्लॉथ हट डॉट इन डाल दे रहा हूँ। अब टैगलाइन क्या लिखा रहेंगे, जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे कंपनी का होता है ना कि best place to shopping with us, ऐसा तरह कुछ होता है। वैसे आप भी आपका टैगलाइन डाल दीजिए बेस्ट प्लेस फॉर शॉपिंग, ये टैगलाइन। अब उसके बाद दोबारा कंटिन्यू पे क्लिक कर रहा हूँ। अब देखो भाई साहब बोल रहे कि आप कौन सा थीम यहाँ से यूज करना चाहते हैं आपका वेबसाइट के लिए। बेसिकली बहुत सारे थीम यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है जो कि वर्डप्रेस का थीम है, कौन सा अच्छा लगेगा। चलो भाई पहले मैं फिलहाल यूज this theme पे क्लिक कर रहा हूँ, फर्स्ट वाला ही क्लिक कर रहा हूँ। अब वर्डप्रेस मेरा साइट पे इंस्टॉल हो रहा है। वर्डप्रेस का मतलब अगेन बता रहा हूँ, जहां से आप आपका डैशबोर्ड रहेगा साइट का बैकएंड, जहां पर आप सारा कुछ चीज आपका वेबसाइट का मैनेज करेंगे। अब देखो आप ब्लू होस्ट अकाउंट के अंदर फाइनली लॉगिन हो चुका है। आपका यहाँ पर अकाउंट दिया हुआ रहेगा कि आपका प्रोफाइल क्या है, बिलिंग एड्रेस क्या रखा है। आपको यहाँ पर आपका जो my site है, आपका जो वेबसाइट लिस्टेड किया हुआ है वहां पर वो वाला साइट रहेगा। जितने भी साइट आप लिस्टिंग करेंगे वो सभी साइट यहाँ पर my site option पर आपको दिखना आ जाएगा। अगर कोई भी ऐड साइट करना चाहता है तो यहाँ पर ऐड साइट पे क्लिक करके सेम प्रोसीड्यूर करके आप नया सा कोई साइट ब्लू होस्ट के साथ जुड़ के बना सकते हैं। मार्केट प्लेस पर अगर देखेंगे कि अगर आपका वेबसाइट में कुछ चीज ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पर एस एस एल सर्टिफिकेट है, सारा कुछ चीज यहाँ पर दिया हुआ है। अगर कुछ ऐड करना चाहते हैं आपको वेबसाइट के अंदर, फिलहाल मार्केट प्लेस का मेरा काम अभी नहीं है, मैं सिंपल होम पर जा रहा हूं।
अब देखो बोल रहे कि फॉलो this step, कुछ स्टेप आपको दिया जा रहा है, जैसे कि कस्टमाइज your design, इसको मैं टिक कर रहा हूं। Let's go पे क्लिक करेंगे तो आपको कस्टमाइज अभी भी, भी कर सकते हैं। ये ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि रिव्यू your contact page, आपका एडेड कंटेंट बोल रहे साइड में अभी कोई प्रोडक्ट ऐड नहीं है उसको ऐड करना पड़ेगा, इंपोर्ट इमेज करना पड़ेगा, कन्फर्म स्टोर, आपका जहां पर स्टोर है वो कन्फर्म करना पड़ेगा। सिंपल मैंने इसको इंडिया डाल दे रहा हूँ, इंडियन रुपी पे करके मैं आगे कर दे रहा हूँ। अब देखो पेमेंट सिलेक्शन के लिए पेमेंट मेथड भी आपको दिया जा रहा है कि रेजोर पे की तरफ से आप पेमेंट ले सकते हैं, उसके लिए रेजोर पे ये वर्डप्रेस में इंस्टॉल हो जाएगा। Online payment method cheque payment, bank transfer या कैश ऑन डिलीवरी, ये सब स्टेप आप अपना कस्टमर को देना चाहते हैं, ये सभी को टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। अब देखो पेमेंट इंस्टॉल्ड हो गया है यहाँ पर। अब होम पेज पे क्या क्या दिखा रहा है, क्या क्या नहीं दिखा रहा है, देखो
कि check your payment setting completed हो गया, ये थोड़ा बहुत हेजी हो गया। अब कंफर्म your store information बोल रहे हैं आपका स्टोर का इंफॉर्मेशन डाल दीजिए कि आपका स्टोर है बेसिकली कहाँ पर। अब देखो जहाँ पे आप बिजनेस करते हैं जिस लोकेशन से, उस वाला लोकेशन का डिटेल्स यहाँ पर डालना होगा। सेटिंग सेव्ड हो गया। देखो setup your shipping setting, मतलब आप प्रोडक्ट को शिप कैसे करेंगे। फ्री शिपिंग करना चाहते हैं तो पहले पहले आप फ्री शिपिंग रखिए, किलोग्राम और सेंटीमीटर के हिसाब से करना चाहते हैं तो इसको लेकर आपने कंटिन्यू कर दीजिए। देखो शिपिंग रूल्स भी सेव्ड हो गया। अभी क्या क्या बचे हैं भाई देख लेते हैं पहले, उसके बाद मेरा साइट को पब्लिश करूंगा। अब देखो क्या बोल रहे हैं कि ऐड ए प्रोडक्ट और सर्विस टू your store, इसमें जब क्लिक करेंगे आप बोल रहे हैं कि अपना प्रोडक्ट को ऐड कीजिए। अब देखो भाई साहब वर्डप्रेस ओपन हो गया। यहाँ पर नीचे आकर देख सकते हैं ऐड ऐड न्यू, इस ऐड न्यू बटन पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर प्रोडक्ट नेम, चलिए मान लीजिए कि बेस्ट लेडीज कुर्ती, मैंने कुर्ती सेल कर रहा हूं मान लीजिए, तो कुर्ती का फोटोग्राफ देना होगा। मैंने एज ए डेमो के लिए अभी एक गूगल से फोटो डाउनलोड कर रहा हूं। आप लोग ये चीज़ मत कीजिए, अपना प्रोडक्ट का फोटोग्राफ्स प्रैक्टिकल करके वो फोटो अपना वेबसाइट में डालिए। अब यहाँ पर ऐड मीडिया कर रहा हूँ।
फोटोग्राफ डाउनलोड होने के बाद जब भी आप नीचे आ जाएंगे, डिस्क्रिप्शन अपना प्रोडक्ट का डालिए कि we provided best quality kurti, ऐसा तरह कुछ अपना डिस्क्रिप्शन डाल दीजिए। यहाँ पर प्रोडक्ट का कितना प्राइस है और कितना सेल प्राइस है, मतलब रेगुलर प्राइस एक तो होते हैं और सेल प्राइस है। जैसे कि रेगुलर प्राइस मान लीजिए सिक्स नाइन्टी नाइन और कस्टमर को आप कितना प्राइस में ये दे रहे हैं, मान लीजिए कि five ninety nine, hundred rupees discount में प्रोडक्ट को दे रहे हैं। और भी अगर फोटो एड्स करना चाहते हैं तो फोटो एड्स करेंगे तो ठीक है। उसके बाद पब्लिश पे क्लिक कर दीजिए। अगेन मैं ब्लू होस्ट पोर्टल पर जा रहा हूँ, यहाँ पर प्रोडक्ट पब्लिश भी हो गया। जैसे जैसे ऑप्शन है पूरा ऑप्शन को ये आप ध्यान से कंप्लीट कर लीजिए। जैसे ये ऑप्शन अगर कंप्लीट अच्छा से करेंगे वैसे आपका वेबसाइट का लुक बनेगा। देखो अब मैं दोबारा यहाँ पर लॉग इन टू वर्डप्रेस पे क्लिक कर रहा हूँ। सारा कुछ चीज़ जब कंप्लीट आप लोग करेंगे, अब देखो welcome to WordPress site बता रहे हैं, गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर रहा हूँ। होम पेज जो कस्टमर मेरा साइट पे विजिट करेगा वो टोटली दुकान के जैसा मेरा साइट को देखेंगे। देखो आपका साइट का थोड़ा प्रीव्यू यहाँ पर दिखा रहा है। आपका ऐड टाइटल मैं डाल रहा हूँ cloth art again, we provided best quality product to our customer. ये जितने भी आप यहाँ पर चीज़ डालेंगे उतना अट्रैक्टिव आपको मतलब आपका पेज होगा। देख सकते हैं कि आपको सिंपल प्रीव्यू दिखा रहा है कि कैसे तरह आपका पेज का खुलेगा वेबसाइट ओपन होने के बाद ही। यहाँ पर डेस्कटॉप वर्जन है, मोबाइल पे अगर कोई लोग देखेगा तो मोबाइल पे ऐसा तरह दिखा आएगा। जब भी इसको पब्लिश करेंगे, ओके दोबारा मैं पब्लिश पे क्लिक कर रहा हूँ, अब आपका साइट में ये लिखा जो है हेडलाइन पे पब्लिश हो रहा है। अब वो ही वाला थीम रखना चाहते हैं या थीम को चेंज करना चाहते हैं, कस्टमाइज your site पे जब भी आप क्लिक करेंगे आप अपना पूरा वेबसाइट का कस्टमाइजेशन यहाँ से कर सकते हैं। देख सकते हैं कि ऑलरेडी मैंने एक प्रोडक्ट ऐड करके रखा हूँ भाई साहब, वो वाला इन बाय डिफॉल्ट यहाँ पर दिखा रहा है। अब ऊपर में जो ऑप्शन है ये सब चीज़ यहाँ पर चेंज कर सकते हैं।
मोबाइल पे कैसे तरह दिखाएगा कस्टमर को, ऐसे तरह वेबसाइट को दिखाएगा। मान लीजिए जब भी आप ये चीज़ कंप्लीट कर देंगे सारा कुछ चीज़, उसके बाद लॉन्च your site पे क्लिक करेंगे, आपका वेबसाइट बेसिकली तब लॉन्च होगा, मतलब आपका वेबसाइट ऑलरेडी लाइव हो गया। देख सकते हैं awesome, your website is live. अब आपका वेबसाइट को बेसिकली देखेंगे कैसे, जब भी डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे बोल रहे कि कैसा तरह साइट है, स्टोर है, चलो भाई ऑनलाइन स्टोर है, मैं इसको कंटिन्यू कर दे रहा हूँ। अब देखो मैं ऊपर में क्लॉथ हार्ट पे जब भी क्लिक किया डॉट इन पे, अब विजिट साइट में क्लिक कर रहा हूँ, वेबसाइट बेसिकली ओपन हो गया। एक प्रोडक्ट अपलोड करके रखे थे, आप लोगों के सामने वो प्रोडक्ट नजर आ जा रहा है। देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में फोटो दिखा रहा है, प्रोडक्ट का फोटो मैंने अपलोड नहीं किया था इसीलिए यहाँ पर नहीं दिखा रहा है फोटो। उसके बाद प्राइस जो डाला था फाइव नाइन्टी नाइन हम कस्टमर को दे रहे हैं। जब भी आप ये कस्टमर ऐड टू कार्ट करेगा, न्यू कार्ट में कस्टमर का चल जाएगा प्रोडक्ट, ऑटोमेटिकली सारा काम हो रहा है। देखो ये सारा काम कर रहे हैं वर्डप्रेस और ब्लू होस्ट के साथ। तो नीचे आकर जब भी वो प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेगा वो पहुंच जाएगा बेसिकली उसी वाला पेज में जहां पर उसको करना होगा ये फाइव नाइन्टी नाइन पेमेंट आपको। अब first name last name customer का डिटेल्स यहाँ पर डालेगा, डालने के बाद कौन सा चीज में पेमेंट करेगा वो ऑलरेडी यहाँ पर दिखा हुआ रहेगा। तभी ये सारा काज कंप्लीट कर देंगे, प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करेंगे, आपका वर्डप्रेस का डैशबोर्ड पे जैसे कि ये वाला यहाँ पर जब भी प्लगइन वूकॉमर्स के अंदर जाएंगे उसके बाद ऑर्डर पे जाएंगे, आपकी कस्टमर कितना ऑर्डर किया, कहाँ से ऑर्डर किया, सारा डिटेल्स यहाँ पर नजर आ जाएगा। अब जब भी कोई भी अपना ऑर्डर वगैरह चेक करेंगे आपको जाना होगा ब्लू होस्ट, उसके बाद करना होगा आपको लॉगिन, आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक सारा कुछ चीज नजर आ जाएगा। जब भी आप लॉगिन टू वर्डप्रेस करेंगे आप पहुंच जाएंगे वर्डप्रेस के अंदर। अब इसी वर्डप्रेस के अंदर आप सारा कुछ चीज मैनेज कर सकते हैं, सारा कुछ चीज देख सकते हैं, अच्छा अच्छा प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं और उसी प्रोडक्ट को कस्टमर को शिपिंग भी कर सकते हैं। सो यही गया आज का वेबसाइट बनाने का ट्यूटोरियल। आप लोगों का बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद मैंने फाइनली ऑलरेडी ये चीज़ आप लोगों के सामने बना ही दिया।
शायद आपको पूरा चीज पूरा प्रोसेस डिटेल में पता चलेगा। अगर वीडियो को अच्छा लगा लाइक कर देना, कुछ भी सवाल कुछ भी ओपिनियन है कमेंट पर जरूर बताइए, और अगर चैनल पर नए आए तो एक सब्सक्राइब करते जाना। रोजाना लेटेस्ट बड़ी बड़ी घर बैठे कमाने का तरीका देखने के लिए इस वीडियो को यहीं पर खत्म करता हूँ। हर बार के जैसे वापस अगर वीडियो देखने के लिए और मेरे को इतना ज्यादा प्रेम पूर्ण भक्ति देने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ साथ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।